Hello friends, study hack with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा what are the components of CRT screen. CRT screen क्या होती है, कैसे वो काम करती है, वो हमने इसे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है वो computer Graphics में ये है कि कंपोनेंट्स ऑफ सीआरटी क्या है, कौन सी कौन से ऐसे कंपोनेंट्स हैं जिन्हें हम सीआरटी की वर्किंग में यूज़ करते हैं, सीआरटी स्क्रीन बनाने के लिए यूज़ करते हैं, कैसे सीआरटी स्क्रीन पर या उसके मॉनिटर पर हम पिक्चर को डिस्प्ले करवा सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं फटाफट से टॉपिक को। देखिए, जो सबसे फर्स्ट कंपोनेंट यहाँ पर आता है that is electron gun. सबसे मेन और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है इलेक्ट्रॉन गन। अगर इलेक्ट्रॉन गन नहीं होगी तो इलेक्ट्रॉन्स फायर नहीं होंगे, अगर इलेक्ट्रॉन्स ही फायर नहीं होंगे that means कि मॉनिटर स्क्रीन पर जो फॉस्फोरस कोटेड स्क्रीन है उस, उसको हीट नहीं किया जाएगा, यानी वो हीट ही नहीं हो पाएगी, क्योंकि वो हीट कैसे होती है, इलेक्ट्रॉन फायर्स की वजह से। जैसे ही इलेक्ट्रॉन फायर होते हैं वो स्क्रीन हीट हो जाती है और वो पर्टिकुलर एरिया का जो पिक्सल होता है वो ग्लो हो जाता है। यही होता है, यही हमने पढ़ा था। बट अगर गन नहीं है, इलेक्ट्रॉन गन नहीं है, इलेक्ट्रॉन्स नहीं निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेंगे तो स्क्रीन जो है वो हीट नहीं होगी, और स्क्रीन हीट नहीं होगी तो कोई भी पिक्सल जो है वो ग्लो नहीं कर पाएगा। तो सबसे मेन और सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है इलेक्ट्रॉन गन, ठीक है। इसी के बारे में हम थोड़ा पढ़ते हैं। It consist the series of elements, it consist series of element. इसके अंदर क्या होता है, एलिमेंट्स की एक प्रॉपर सीरीज होती है, that is primarily heated filament and cathode, जो किससे हीट की जाती है, फिलामेंट से और कैथोड से। ये एलिमेंट्स हैं, ये जो फिलामेंट एंड कैथोड है this is also element जिनके थ्रू वो हीट किया जाता है। It create the source of electron, ये as a source of electron की तरह काम करती है, हम बोल सकते हैं, क्योंकि यहीं से हमें इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, यहीं से ही इलेक्ट्रॉन जो है वो फायर होते हैं, which are focus into a narrow beam directed to the face of CRT। होता क्या है, इस इलेक्ट्रिक गन से इलेक्ट्रॉन्स फायर होंगे, फायर होने के बाद कहाँ जाएँगे, फोकसिंग सिस्टम के पास, फिर एक्स एंड वाई डिफ्लेक्शन के पास। फोकसिंग सिस्टम से होगा क्या हुआ, एज स्टोरेज की तरह काम करेगा, जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हाई स्पीड में आ रहे हैं, कोई हाई स्पीड में आ रहा है, कोई लो स्पीड में, कोई मीडियम स्पीड में, उन सबको स्टोरेज करेगा और सबको सेम स्पीड में आगे फ्लो करेगा। फिर एक्स एंड वाई डिफ्लेक्शन से हमें ये पता लगेगा कि कौन से डिफ्लेक्शन में सर्च करना है, कौन से डिफ्लेक्शन में हमें इलेक्ट्रॉन को फायर करना है, ठीक है। हुआ क्या यहाँ पर, ये as a source of electron की तरह काम कर रहा है, जो फोकसिंग सिस्टम के थ्रू एक नैरो बीम में उसको डायरेक्ट कर देता है, यानी एक पतले से बीम में उसको डायरेक्ट कर देता है, जिससे होता क्या है, सबका जो एक फोकस रहेगा, जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनका फोकस रहेगा वो सिर्फ डायरेक्ट ही रहेगा, ये नहीं होगा एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है, नहीं, सामने ही फोकस रहेगा उनका जहाँ पर पिक्सल को ग्लो करना है। अच्छा जी, इससे नेक्स्ट वाला जो कंपोनेंट आता है that is control electrode. Control electrode का काम क्या होता है, it use to turn the electron beam on and off. इसका यूज इसलिए किया जाता है कि हम इलेक्ट्रॉन बीम को ऑन कर सकें और ऑफ कर सकें। यानी कि जैसे हम टीवी स्क्रीन की बात करते हैं, ठीक है, पहले के जो टीवी स्क्रीन आती थी वो कैसी आती थी, सीआरटी स्क्रीन आती थी, ठीक है। वहाँ पर कैसे ग्लो होता था पिक्सल, इलेक्ट्रॉन की हेल्प से होता था। लास्ट में एक इलेक्ट्रॉन गन होती थी, वो इलेक्ट्रॉन गन जो है वहाँ से फायर करती थी इलेक्ट्रॉन्स को, इलेक्ट्रॉन्स आकर फोकसिंग सिस्टम के थ्रू एक नैरो बीम में डायरेक्ट होकर स्क्रीन पर जाते थे और स्क्रीन को हीट करते थे। जो भी एरिया स्क्रीन पर ज़्यादा हीट होगा वहीं पर पिक्सल जो वो ग्लो हो जाता था। ये होता था पहले के सी आर टी स्क्रीन पर। सी आर टी का मीनिंग ही ये है कि सी आर टी इस तरह से ग्लो करेगा। तो होगा क्या कि हमें इलेक्ट्रॉन गन का भी कोई स्विच होगा ना, जिससे हम ये बता सके अभी इस टाइम इलेक्ट्रॉन गन स्टार्टेड है, इस टाइम इलेक्ट्रॉन गन स्टॉप है। तो इलेक्ट्रॉन गन के स्टार्ट एंड स्टॉप को कंट्रोल करने वाला जो कंपोनेंट होता है वो होता है कंट्रोल इलेक्ट्रोड। नेक्स्ट कंपोनेंट आता है फोकसिंग सिस्टम। फोकसिंग सिस्टम क्या करता है? It is use to create clean picture by focusing the electron in a narrow beam. Like focusing system क्या करेगा? एक बॉक्स टाइप से काम करेगा, लाइक एक क्यू टाइप से काम करेगा। क्यू डेटा स्ट्रक्चर आपको पता है ना, होता क्या है, एक एंड से इंसर्शन होता है, दूसरे एंड से डिलीशन होता है। एक एंड से इंसर्शन होता है, दूसरे एंड से डिलीशन होता है, इस तरह पाइप के फॉर्म में वो आपको दिखेगा, ठीक है। तो होगा क्या, लाइक सपोज करो कि यहाँ से इस साइड से इलेक्ट्रॉन गन है, इलेक्ट्रॉन गन इलेक्ट्रॉन्स को फायर कर रही है। कोई फुल स्पीड में इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, किसी इलेक्ट्रॉन की स्पीड कम है, किसी की मीडियम स्पीड है, किसी की थर्टी फोर्टी स्पीड है, किसी की फोर्टी फिफ्टी स्पीड है, तो स्पीड पे डिपेंड करता है। अब ये तो नहीं है ना कि एक पिक्सल अभी ग्लो करेगा, एक पाँच मिनट बाद या नैनो सेकेंड के बाद ग्लो करेगा। ऐसे होने से तो हमें क्लियर पिक्चर नहीं दिखेगी। इसलिए जो फोकसिंग सिस्टम का काम क्या होता है, पीछे से जो अलग अलग स्पीड में इलेक्ट्रॉन्स फायर हो रहे हैं उन्हें एज अ बॉक्स में कंटेन करती है। इस साइड से इंसर्शन होता है इलेक्ट्रॉन्स का, यहाँ पे इंसर्शन हुआ इलेक्ट्रॉन्स का, यहाँ से हम डिलीशन करेंगे। डिलीशन करने के लिए वो करता क्या है, यहाँ से तो चाहे कितनी मर्जी स्पीड में है, हाई स्पीड हो लो स्पीड या कुछ भी, लेकिन डिलीशन के टाइम पर, यानी कि जब वो इलेक्ट्रॉन्स को आगे फायर करती है, आगे पहुँचाती है डिफ्लेक्शन के पास, उस टाइम पर सब के सब जितने भी वहाँ से इलेक्ट्रॉन्स फायर होंगे फोकसिंग सिस्टम में से बाहर जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, उन सब की स्पीड सेम रहेगी। उसके अंदर किसी भी टाइप में ये नहीं होगा कि स्पीड अलग है, सबकी स्पीड सेम रहेगी। इसका काम ही ये है कि पीछे से जो भी इलेक्ट्रॉन गन के पास से इलेक्ट्रॉन्स फायर हो रहे हैं उनको स्टोरेज करे, स्टोरेज करने के बाद उनकी स्पीड को कंट्रोल करे एंड then deflection के पास से होते हुए उनको एक नैरो बीम में, यानी एक पूरी रो में कनेक्ट कर दे, रो में वो जाए और उस पर्टिकुलर फॉस्फोरस स्क्रीन को हीट करे। नेक्स्ट आता है डिफ्लेक्शन योक। डिफ्लेक्शन योक हम डिफ्लेक्शन सिस्टम भी बोलते हैं इसे। इसमें यूज़ क्या होता है इसका, it is use to create the direction of electron beam. ये जो सिस्टम है डिफ्लेक्शन, ये डायरेक्शन बताता है कौन से एक्स और वाई पॉइंट के कोऑर्डिनेट पर आपको जाकर पिक्सल को ग्रो करना है। एक पॉइंट तक जाने के लिए हमें एक्स एंड वाई की पोजीशन चाहिए होती है, ठीक है। लाइक एक्स जीरो है, वाई जीरो है, तो यहाँ पे एक्स जीरो है लेकिन वाई टू है, यानी कि यहाँ पे एक्स वन है एंड वाई टू है, यानी कि यहाँ से यहाँ, कुछ ऐसे। यानी एक सिंगल पॉइंट पर जाने के लिए भी हमें एक्स एंड वाई की पोजीशन, उसके कोऑर्डिनेट्स की नीड होती है। वही कोऑर्डिनेट्स हमें कौन बताता है, डिफ्लेक्शन योक बताता है कि किस कोऑर्डिनेट पॉइंट पर हमें जाना है। It create an electron and magnetic field which is bend the electron beam as the passes through the area. यानी जिस भी एरिया से पास होती है वहीं से बैंड हो जाती है और उसको पता होता है कि स्क्रीन के कौन से पार्ट पर, कौन से एक्स वाई पोजीशन पर जाकर हीट करना है। Conversational CRT, the yoke is linked to the scan generators. इसमें सीआरटी स्क्रीन में क्या होता है, लिंक किया जाता है स्कैन जनरेटर्स की तरफ and deflection yoke is connected to the sweep generators.
स्कैन जनरेटर से सीआरटी स्क्रीन कनेक्टेड होती है और स्वीप जनरेटर से डिफ्लेक्शन जो कनेक्टेड होता है, जिससे जो फ्लक्चुएटिंग की बार बार जो फ्लक्चुएट होता है, ठीक है, जो पिक्चर्स फ्लक्चुएट हो रही है, स्क्रीन फ्लक्चुएट हो रही है, वो नहीं होगी। बार बार उससे पता लगता रहेगा कंटिन्यू इलेक्ट्रॉन फायर्स हो रही है, कंटिन्यू ही हमें पिक्चर जो है वो ग्लो करती हुई दिखेगी। लास्ट जो आता है यहाँ पर component of CRT, that is phosphorus coated screen. Phosphorus coated screen में क्या है, it is inside the front surface of every CRT. सबसे सीआरटी का सबसे फ्रंट पे जो हमें दिखता है that is phosphorus coated screen. वो फॉस्फोरस से ही बनी होती है स्क्रीन, जो ग्लो कब होती है, जब उस पर इलेक्ट्रॉन बीम आकर उसे हीट करती है। ठीक है, इतना समझ में आया? तो यही था स्टूडेंट्स इसका सिंपल सा इंट्रोडक्शन। तो स्टूडेंट्स यही था हमारा आज का topic, components of CRT screen. I hope कि टॉपिक आपको बहुत ईजी एंड सिंपल लैंग्वेज में समझ में आया होगा। अगर फिर भी इस वीडियो को समझने में आपको कोई डाउट आता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो अपने फैमिली में अपने फ्रेंड से सब्सक्राइब करवा सकते हैं। Thanks for watching my video.
हमारे channel study hack with MAHAK को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।